हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब तो दूस्तों इस वीडियो में इस एक सिंगल वीडियो में मैं आपको इस नंबर पैड का पूरा कोर्स देने वाला हूँ यह दे वन, दे टू, दे थ्री, दे फोर, दे फाइफ इस तरह से पांच पार्स फे डिवाइड है यह वीडियो हर दिन की जो मैं आपको अभ्यास बताऊंगा और साथ में ट्रैक्टिस करने के लिए भी कुछ दूँगा तो वह सारा आपका इसी एक वीडियो में है ट्रैक्टिस के लिए अब के एकसरसाइज़ आपके नीचे डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में सारी पीडियुस आपको मिल जाएंगी महां से आप सारी पीडियुस को डाउनूलड करके और उस तरह से आप टैक्टिस कर पाऊगे तो अभी बारी है इसके डे वन की कि आपको डे वन में क्या करना है नमबर पैट सीखने के लिए हमें मुश्किल से 5 या 6 दिन लगते हैं तो इन 6 दिनों में आपको क्या क्या करना होता है वो सब इसी एक वीडियो में है तो आज हम अभी बात कर लेते हैं कि आपको Day 1 में क्या कखरना है आपको अभी नमबर पैड पर आपको टाइप नहीं हती आप सिंगल उंगली से करते हो अभी आपको सीखना शिरू कर रहे हो तो आपको Day 1 में करना क्या है जैसे आपके Hindi typing या English typing में आपकी ये home row होती है बीचले एक line जो होती है या पर आपको दिखा दे रहा हूँ ये जो line होती है home row होती है ये upper row होती है ये bottom row होती है ठीक वैसे ही इस number pad में भी हमने division किया है कि ये जो 4, 5, 6 वाने जो line है इसको हम लोग home row कहते हैं इसके जिस जो ऊपर है 7, 8, 9 वाली इसको हम upper row याने की ऊपर की पंक्ती कहते हैं ऊपर की row कहते हैं upper row ठीक वैसे ही इस 4, 5, 6 के जिस जो नीचे एक जो आपकी तीन कीज की series है 1, 2 और 3 इसे हम bottom row या lower row भी कहते हैं ठीक है या आपकी enter की या बजीरो dot plus minus into और division का sign तो जैसे आपको मैंने बताया था कि आप यहाँ पे आपका जो हाथ है ना वो resting mode पे ऐसे रखा रहता है और आपका गुठा space bar पर रहता है आपके right hand गुठा आपका space bar पर रहता है तो कुछ ऐसी ही position हमारी इस number row पर भी होती है कैसी position आप यह देख पार हो कि आपको जो 4, 5, 6 है मैंने आपको बताया कि यह home row कहलाती है तो आपके जो इदकी यह हाथ है इसकी जो यह उंगली है ना यह जो उंगली है यह मैं 4 पर रख लूँगा बीच वाली उंगली मैं 5 पर रख लूँगा और ring finger मैं 6 पर रख लूँगा और यह जो सबसे सोटी उंगली है इसको मैं enter पर रख लूँगा और यह जो थम्ब है ना जो right hand का अंगूठा है इसको मैं 0 की पर रख लूँगा ऐसे यह आपकी ideal position है कि आप जब कुछ भी type पर type नहीं कर रहे हो तो आपका हाथ कहां पर रहेगा आपका हाथ 4, 5, 6 आपकी जगा 4, 5, 6, 0 और enter यह position जो है ना यहाँ पर आपका हाथ रहेगा ठीक है 4, 5, 6, 0 और enter यह आपकी 0 position भी इसको मैं कहते है कि आप जब इसके कुछ टाइप नहीं कर रहे हो तो आप इसी position पर रहोगे ठीक अच्छा आप इसमें प्रैक्टिस क्या करना है देखिए अभी आपको 2 गंटे के लिए प्रैक्टिस करना है 4, 5, 6, 0, enter 4, 5, 6, 0, enter 4, 5, 6, 0, enter एक बार फिर देख लेते हैं कीबूर्ड की तरफ नहीं देखना है 4, 5, 6, 0, enter 4, 5, 6, 0, enter 4, 5, 6, 0, enter ये आपको करते रहना है कम से कम 2 गंटे कहां पर MS World पे World Pad पे आप Notepad पर भी आप प्रैक्टिस कर सकते है 4, 5, 6, 0, enter 4, 5, 6, 0, enter आपको एक और बार मैं कहा रहा हूँ कीबूर्ड की तरफ आपको नहीं देखना है ठीक है जब आप ये दो गंटे कर लोगे उसके बाद आपको एक exercise करनी होगी जिसकी PDF की लिंक आपको नीचे description box में मिल जाएगी day 1 करके उस PDF को आप डाउन्डूर्ड कर लेना और उसका print out निकलो करके आपको type करना होगा उसमें मैंने आपको कुछ numbers दिये हैं random numbers है 456 और 0 का use उसमें हुआ है कैसे करना है कितनी बाद करना है मैंने आपको उसी PDF में अंदर नीचे instructions दिये होगे है ठीक तो ये आपका total काम है day 1 का ये आपको ये आपकी ideal position है जेरो और enter और आपको करना क्या है 4560 enter 4560 enter 4560 enter 4560 enter ये आपको 2 गंटे तक करना है लगातार नहीं आप बीच में rest ले सकते हो आप कर हाथ थोड़ा सा दर्द करने लगे तो आप बीच में rest लेकर भी कर सकते हो ठीक है अपने 8 गंटा किया फिर 10 minutes का आपको break लेना है फिर आप हापा नावार करेगे आप 10 minutes का break लेजिए ऐसे आपको करते-करते 2 अंट तक इसको करना है 4560 enter 4560 enter जब ये हो जाए उसके बाद जो मैंने day 1 की PDF जो मैंने नीचे दी होई है description box में उसको आप download कर लें चाहे तो उसका print out निकल वाल है या फिर आप उसको note करके भी उसके practice कर सकते हो ठीक है तो ये आपका काम था day 1 का अब बढ़ते हैं अपने day 2 की ओर तो friends अब भारी है आपके day 2 के अभ्यास की तो day 2 में हम दो नई कीज सीखेंगे type कैसे करना होगा और क्या practice करना है आज हम इस day 2 के part में इस वीडियो के day 2 के part में जानेंगे तो आप मैंने day 1 में बताया था कि आपका हाथ resting position में 4, 5, 6, 0 और enter इस तरह से रहता है अब देखो अब आज मैं आपको 7 और 1 का यूज़ करना से काम गा अच्छा बहुत simple है अब 7 जो key है इसके pass में सबसे pass में कौन सी उंगली है जाहिर से बात है ये वाली न इस हाथ की ये वाली जो उंगली है ये सबसे pass में रखी है 7 के तो जाहिर से बात है कि 7 को प्रेस करने के लिए हम इसी उंगली का use करेंगे इसके दिस्ट पास में कौन सी उंगली है थम को छोड़ दीजे इसके pass में ये वाली उंगली है तो जाहिर से बात है कि 1 को प्रेस करने के लिए भी हम ये वाली उंगली ही use करेंगे ठीक है प्रेस करेंगे वापस से लिहाएंगे अच्छा अब ये वापस आना बहुत जरूरी है इसको हम shifting कहते हैं finger shifting कहते हैं ये timing में बहुत important होती है तो आपको 7 इस वाली उंगली से और 1 इस वाली उंगली से प्रस करना है वागी आपका 0 पे थम रहता है और enter पे आपकी सबसे छूटी उंगली रहती है 4, 5, 6, 0, enter और 7 इस वाली उंगली से 1 भी इस उंगली से तो बस इतना सा आपका day 2 का यह भ्यास है और day 2 में ये 7 और 1 किस उंगली से प्रस करना है ये जानने के बाद ये समझ लेने के बाद आपको फिर day 2 करके नीचे एक pdf दी हुई है description box में उस pdf में day 2 की exercise है कैसी जिसमें मैंने आपको 4, 5, 6, 0, 1 और 7 भी मैंने आपको यूज करा हैं लगि आपकी इनकी practice भी अच्छे से हो जाए 4, 5, 6, 0, enter की practice मैंने आपको day 1 में अल्रेडी करा दी है अब day 2 में मैंने जो आपको नीचे एक pdf दी हुई है उसमें आपकी day 2 की exercise दी हुई है जिसमें आपको 7 और 1 का use भी करना है आपको 4, 5, 6, 0, enter 7 और 1 इतना आपको उसमें use दिया हुआ है उस exercise को आपको करना है ठीक है? तो pdf को आप download कर सकते हो चाहो तो उसका print out निकल वाए रहना या उसका उसको आप note कर लेना ठीक है? आप बढ़ते हैं अपने day 2 की और हाँ आप जब day 2 का काम जब अच्छे से कर लो तभी आपको अब इस वीडियो के अगले पार याने की day 3 को देखना है ठीक है? थैंक यू तो friends आईये दिखते हैं कि आप day 3 में आपको क्या करना है day 1 में मैंने आपको बताया कि 4, 5, 6, 0 और enter का use कैसे करते हैं और आपकी fingers की position क्या होती है और day 2 में हमने जाना कि आप 7 और 1 का use constantly से करेंगे साथ ही आपने इनकी combined practice जो मैंने आपको day 2 की exercise जैने की PDF में दी थी वो भी आपने आशाय कि कर लिया हुई आज हम दो नई कीज के बारे में जानाएंगे कौन कौन सी 8 और 2 8 और 2 के बारे में ठीक है 7, 1 के बारे में हम day 2 में जान चुके हैं इस day 3 में हम 8 और 2 के बारे में जानेंगे देखिए अब 8 के सबसे पास में कौन सी उंगली है middle finger जो उंगली सबसे बीच में होती है हाथ में वो आपकी 8 के सबसे पास पर रखी हुई है जाहिर सी बात है 8 को यूज करने के लिए हम ये वाली उंगली यूज करेंगे 8 को प्रेस किया वापस अले आए ऐसे ही जो निए इसके तुदर 2 लिखी हुई है ना तो 2 को प्रेस करने के लिए भी हम इसी उंगली का यूज करेंगे कौन सी? middle finger सबसे बीच वारी उंगली 8 वापस 2 वापस ये आपका तरीका है 8 और 2 को प्रेस करने का ठीक है? अब day 3 की exercise के लिए मैंने आपको नीचे day 3 करके एक pdf दी है उसमें आपकी day 3 की exercise है practice करने के लिए आपको मैंने एक अभ्यास दिया है जिसमें आपके 4560 enter 17 8 और 2 भी यूज होंगी ये सारे नंबर आपके उसमें उसमें गूज होंगे ठीक है? तो day 3 का भ्यास आप जब कर लो अच्छे से कर लो उसके बाद पर आपको अब आगे day 4 का भ्यास देखना होगा ठीक है? अब बढ़ते हैं अपने day 4 पर आप जब day 3 कर लोगे अच्छे से तभी आपको day 4 का पार्ट देखना है तो friends आई ये जानते हैं कि आप आज day 4 में क्या नया सीखेंगे देखें मैंने आपको day 1 में बताया 4560 enter day 2 में मैंने आपको 7 और 1 का यूज बताया day 3 में मैंने आपको 8 और 2 का यूज बताया तो आज day 4 में हम 9 और 3 का यूज जानेंगे 9 और 3 का यूज बहुत सिंपल है जो आपके ring finger जो होती है जो आपके ring finger होती है इसमें हम अंगोटी पैनते हैं इस उंगली से जिससे आप 6 यूज करते हो उसी से आप 9 यूज करोगे इसी से आप 3 यूज करोगे 9 3 9 3 बस इतना सा है आज का प्यास 9 3 तो ये आपको मालम चल गया कि हम 9 और 3 यूज कौन से उंगली से करेंगे ठेक है ये जानने के बाद ये समझने के बाद आपको day 4 के लिए मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक PDF लिंक दी है उसमें आपके day 4 का अभ्यास दिया हुआ है कि आपको day 4 में प्रैक्टिस करना है ये तुस्य समझने वाली बात है कि मैंने आपको day 2 में बताया कि 7 और 1 हम कौन से उंगली से यूज करेंगे यह आपने जान लिया और आपने day 2 का अभ्यास किया day 3 में 8 और 2 और day 4 में आज 9 और 3 का यूज में जाना कि हम कौन से उंगली से उसको प्रैक्टिस करेंगे लेकिन अभी आपको अभ्यास करना वाग्य है तो day 4 की practice के लिए मैंने आपको जो नीचे PDF लिंक दी है day 5 के part की तरफ आप दे 4 का तक का काम आप complete कर लो तब आपको day 5 का part देखना है तो friends आज आज अब हम देखते हैं कि अपने day 5 के part में आपको क्या करना है तो आप सब समच चुके हो ना कि आपको मैंने हर दिन मैंने दो दो कीस बताई है आज मैं आपको कई सारी कीस बताऊँगा कौन कौन सी जो इसमें remaining है जैसे आपका ये division का sign है ये multiply का sign है ये minus का sign है ये plus का sign है और ये point का sign है इनको हम कौन सी करेंगे आपको सिर्फ कितना जानना है फिर आपको day 5 की exercise करनी है ठीक है तो शुरू करते हैं देखिए आपका हाथ में पे ideal position पर रखा रहेगा जीरो एंटर और जो की जो उंगली आपकी 5 पर रखी है ना इसी उंगली को आप बिलकुल सी दे ओपर ले जाओगे तो आपका division का जो sign है ना ये बन जाएगा ठीक है या इसको forward slash भी कहते हैं इसको forward slash भी कहते हैं ये आपका division का sign बन जाएगा जो अंगली मेरी 6 पर रखी है इसी को हम जब बिलकुल उपर ले जाएंगे तो into का sign बनेगा कौन सा बनेगा into का sign या multiplication का sign बिलकुर सी रहे इसी 6 वाली नीचे ले जाओंगा तो point बनता है आप हलका सा नीचे ले गए तो 3 बनता है लेकर अगर तुना जादा नीचे ले गए तो point बनता है इसलिए मैं आपको shifting बताईए है कि आपको बार बार वापास जरूर आना था कि आपको distance का idea लग जाए ठीक है तो एक बाफर देखते हैं division क sign आपको five वाली उंगली से जो उंगली मेरी six पर रख्ती है उससे हम into वाला sign प्रस करेंगे इस उंगली से हम point वाला sign प्रस करेंगे ठीक है आपको keyboard तिरफ देखना नहीं है आपको सिर्फ बार बार वापस आना है ठीक है division multiplication point अब देखे अब जो minus है minus के लिए भी हम ये वा भीी use करते है क्यों कि इस से यानि के ring finger से माइने तक पहुंचना आसान अलगा है इसलिए हम इसको सबसे सोटे उंगली से ना करके इसको हम रिंग फिंगर से करते हैं कि आपके जो सबसे सोटे उंगली होती है वो बाकिसे सोटी होती है ठीक है तो इसको अगर हम वहां तक ले दाएं तो काफी हमें मशक्टत करनी पड़ेगी वहां तक इसको ले दाने में इसलिए हम इसी उंगली से minus को भी use कर लेते हैं एक बार फिर देख लेते हैं division, multiplication, इसी उंगली से point इसी उंगली से minus इसी उंगली से minus आप इसको हलका सा अपर राइट में ले जाएंगे तो minus बनेगा ठीक, अब क्या बचा? सिर्फ plus बचा तो plus के सबसे pass में कौन से उंगली है? ये वाली और इस उंगली से हमने सिर्फ अभी तक enter को सीखा है तो इसी उंगली से हम plus को भी use करते हैं एक बार फिर समझते हैं जो उंगली मेरी 5 पर रखी है उसी से हम division का sign प्रस करेंगे जो उंगली मेरी 6 पर रखी है जो उंगली मेरी एंटर पर रखी है इससे हम plus को use करते हैं तो ये तो एक समझने वाली बात है कि हम कौन सी उंगली से कौन सी की प्रस करेंगे अब बारी है इसके exercise की तो अब इसकी exercise में आपको करना क्या है नीचे आपको एक PDF लिंक मिल जाएगी day 5 करके उसमें आप day 5 में आपको क्या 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 करना है कैसे करना है मैंने उसमें सब लिख रखा है तो आपको उसको उसके जो instructions हैं आपको as it is follow करना है बागि आप अपने घर में जो mobile numbers हैं अधार numbers हैं आपका pen number है उसमें आपके a to z के letters भी यूज होंगे और numbers भी यूज होंगे साथ ही आपका आपका bank account number है यह सब आपको practice करना है यह सब उस day 5 की PDF में आपको दिया हुआ है उसको आप देख लेना और उसको download करके उसको print out निकलबा करके आपको type करना है इस course को लेकर कोई वे doubt है कोई question है तो आप मुझे नीचे comment box में comment कर सकते हो या मुझे instagram पर message करके आप मुझे अपना अपनी query या question बेज सकते हो ठीक है आज यह इस course का last last का है इसी वीडियो का last part है ठीक है आज हमने क्या जाना आज हमने division का sign जाना multiply का sign जाना और point जाना साथ में minus जाना और हमने plus को हम points जिए यूज करेंगे यह जाना ठीक है तो यह इस part के end के साथ ही आपका यह वीडियो खतम होता है कोई question query आप मुझे instagram पर directly महच करके आप मुझे पूँ सकते हो thank you